एक वार्फरेंड जो खुलता है 7 अक्टूबर 2023 को इसरेल और हमास का जिसके बारे में शायद बात होनी बहुत कम हो गई है लेकिन बात होना कम हो गया इसका मतलब क्या ये है कि युद्ध खत्म हो गया है नहीं और इसलिए आज इस वीडियो को मैं आपके लिए लेकर आई वक्त हमास और इसरेल में हालात क्या है और अब तक का सबसे बड़ा हमला कैसे इसरेल पर हमास ने कर दिया है जिसमें इसरेल को बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ा है इसलिए इतमिनान से आप आखर तक इस वीडियो को जरूर देखेगा क्योंकि इस वीडियो के आखर शुरुआत करती हूँ जो लोग इस वक्त मेरे साथ जुड़े हैं जो इस खबर के बारे में हो सकता है बहुत जादा जानकारी ना रखते हूँ तो उन्हें में थोड़ा पीछे लेकर चलती हूँ 7 अक्टूबर 2023 जिसकर शुरुआत में ही मैंने जिक्र किया कि वो दिन होता है जब हमास की तरफ से सबसे पहला हमला किया जाता है इसराइल पर और उसके बाद क्या था जब वहाँ पर हमास के लड़ाकों ने इसरेल में मासूम लोगों को निशाना बनाया इसरेल के नागर को खात्मा नहीं हो जाता अब ऐसे में बहुत लंबा वक्त बीद गया हमने इस युद्ध में इसरेल को भी भारी नुकसान उठाते हुए देखा तो हमास को भी यानि कि फिलिस्तीन जब मैं कहा रही हूँ तो क्योंकि वहीं से पूरी लड़ाई शुरू हुई थी फिलिस्ती आप आम लोगों की भी जान जाती है न जाने कितने ऐसे लोग हैं जो जखमी है और अभी भी मैं आपको बता दूँ कि कई सारे लोग अभी भी बंदक हैं यानि कि जब हमास के लड़ाकों ने 7 अक्टूबर को हमला किया था जब वो जमीनी ऑपरेशन भी उनकी तरफ से तो आप यकीन मानिए कि साथ हजार से ज़्यादा लोग वहाँ फिलस्तिंग में ऐसे हैं जो जखमी हैं बीस से पचीस हजार लोग ऐसे जिनकी मौत हो चुकी है और नजाने कितने ऐसे लोग हैं जो मिले भी नहीं हैं यानि कि वो लापता हैं अस्पताल लाशों से भर गए हैं एक के बाद एक हवाई हमले और जमीन से लेकर आस्मान तक हमले किये जा रहे हैं लेकिन ये हमले हैं ये युद्ध है कि रोकने का नाम ही नहीं लेता अब युद्ध को रोकने के लिए ऐसा नहीं किसी नहीं की गई है क्योंकि इसरेल को अमेरिका का पूरा खुला यह पूरी दुनिया के सामने है इसरेल और मजबूती के साथ लड़ सके इसके लिए अमेरिका के राष्ट्रपती जो बाइडन ने पूरी मदद की है अब ऐसे में कई दौरे भी इसरेल में होते हैं ये भी दिखाया जाता है शक्ती प्रदर्शन भी किया जाता है लेकिन क्या इसरेल को इसका नुकसान नहीं उठाना पड़ा है इसलिए अब इस यूदर से जुड़ी हुए एक सबसे बड़ी ख़वर जो निकल कर सामने आई है वो भी आप जान लीजिए इसरेल को पहली बार सेनिकों के लिहाद से बहुत बड़ा नुकसान हुआ है 25 सेनिक ऐसे हैं जो मारे जा चुके हैं और हमला हमास ने किया यानि कि ये खुद IDF की तरफ से जो इसरेल की सेना है उनकी तरफ से ऑफिशल स्टेट्मेंट दिया गया है कि ये बहुत बड़ा हमला है जो हमास के लड़ाकों की तरफ से किया गया है अब ऐसे में मैं आपको ये भी बता दू कि इस्रेयल की सेना जो समय समय पर जमीन से लेकर आसमान तक जब युद्ध में डटी हुई है तो अपने प्लान को भी बार-बार चेंज करती है यानि कि आप वो समय याद करिए जब पूरी तरह से खास तोर पर गाजा पटी वो जगा वो इलाका जहां पर लंबे समय से हमने संघर्ष और युद्ध होता हुआ देखा है वहाँ पर यानि कि इस्रेयल की जो सेना है वो ग्राउंड पर उतरती है उस पूरे इलाके को घेड लेती है लेकिन इतना आसान नहीं था हमारे सयोगी जो ग्राउंड जीरो पर वार की कवरेज कर रहे थे उन्हों ने हमें बताया और आप तक भी कहीं तस्वीरे पहुचाई आपको अगर याद हो तो कि कैसे जो जहां पर ग्राउंड ऑपरेशन इस्रेयल की सेना की तरफ से चलाया गया वो गलिया बहुत चोटी है यानि कि वह सारे ओसे रास्ते हैं जहां पर जाना यानि कि मौद को आप बुलावा दे रहे हैं क्यूंकि हमास के रड़ा कि भाहां प्हले हुए हैं और वो जानते हैं कि आप इसा से गूजरने वाले हैं और आप जमीनी आप सोची operation कर रहे हैं तो वो तो पहले से घात लगा कर आप पर हमला कर लेंगे लेकिन उसके बाद भी अपनी strategy को बहुत मजबूत किया इसराइल ने अब जिसके बारे में आपको पहले बता रही थी कि कैसे जब हमास की तरफ से हमला किया गया था तो कहीं सारे ऐसे लोग थे जिने बंधक बनाए गया था अब मैं आपको ये भी बता दू कि अमेरिका ने जब दबाव बनाया जब अलग अलग देशों से दबाव आना शुरू हुआ तो हमास ने दावा किया गी कहीं सारे ऐसे बंदक जिने छोड़ दिया गया है लेकिन जानकारी अभी भी ये कहती है कि पूरी तरह से बंदकों की रिहाई अभी भी नहीं हुई है कोशिश की गई है यानि कि अलग देशों ने ये कोशिश की है कि ये युद्ध जो बहुत भीशण हो चला है वो किसी ना किसी तरह खत्म हो जाए लेकिन एक तरफ हमास है जो अब जितना उस पर हमला किया जाता है वो डबल हमले के सारद यानि कि devles ताकत के साथ अटक करता हैं उनकी मजबूत strategy में जो plan करने वाले आका हैं वो दूसरे देशों में बैठे और उनको सारा brief करते हैं यानि कि वो और मजबूती से इस मैदान में डटे रहें इसलिए उनके आका भी लगातार जो उनके आतंके उनको training दे रहें दूसरी दरफ कौन है इसरेल इसरेल जो ये कस्म खाचुका है यानि कि नितन्याहू जो कस्म खाचुके है कि ये युद्ध विराम सिर्फ तभी हो सकेगा जब खात्मा हो जाएगा हमास का अब ऐसे में सवाल ये है कि आखिर युद्ध कि यह तो तरफ से लोग तो परेशान हो ही रहे हैं और खास तौर पर इसरेयल में जहां पर मासूम लोगों को एक के बादे हमास की रड़ाके निशाना बना रहे हैं अब ऐसे में क्या ये पहल की जाएगी किसी भी तरफ से क्योंकि ये तो देखकर नहीं लगता कि इसरेल अपने पाउं पीशे हटाने को तयार है ये देखते हुए कि हमास का खात्म नहीं हुआ है क्योंकि इसरेल इस बात पर भरोसा नहीं कर सकता कि हमास फिर से अटैक नहीं करेगा इसलिए नेतन याहू इस बात को लेकर बिलकुल क्लियर है कि चाहे किसी से रिष्टे बिगड़ते हूं तो बिगड़ जाए लेकिन युद्ध विराम रही होगा लेकिन लोगों की जान जा रही है अब इसरेल के 25 सैनिक मारे गए हैं ऐसे में देखना ये होगा कि भीशन युद्ध अब आने वाले कितने दिरों तो चलने वाला है लेक अट्बने वाले कि उड़ ए Сथाइब किप अपक्रति डिभड़ते हूं